हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Satyendra Guru ji में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Reasoning का प्रैक्टिस सेट आठवां देखेंगे, जो आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसीलिए आप लोग वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्न संख्या एक से। प्रश्न संख्या एक है, कौन सी संख्या नीचे दिए गए संबंध को सही तरीका से पूर्ण करेगी? कहने का मतलब जिस प्रकार 343 का जो रिलेशन है वो 1331 के साथ में है, वही संबंध 729 का क्वेश्चन मार्क के साथ में है, और हम लोगों को क्वेश्चन मार्क के वैल्यू फाइंड आउट करना है। कैसे करेंगे, ध्यान से देखिएगा मेरे दोस्त। मैं आपको एक बात बताता हूँ, यहाँ देखेंगे जो 343 है ये क्या है, सात का क्यूब्स है, यानी सात का घन है। अच्छा, 1331 ये क्या है, ये है ग्यारह का घन है। ये बात को समझे है कि नहीं समझे? बिल्कुल। यानी 343 जो है सात का क्यूब्स होता है, ग्यारह सौ और 1331 जो है वो तेरह ग्यारह का क्यूब्स होता है। अच्छा एक बात बताएंगे, सात से यहाँ पर ग्यारह कैसे बना है भाई? सात से ग्यारह कैसे बना है? प्लस का यहाँ पर सात में चार किया गया है। ये बताइए आपको बात क्लियर समझ में आया है कि नहीं? यहाँ पर फाइनली दिख रहा है कि सात का क्यूब तीन सौ तैंतालीस, ग्यारह का क्यूब तेरह सौ इकतीस है, ठीक है। यहाँ पर जो सात सौ उनतीस है ये क्या है, सात सौ उनतीस जो है ये क्या है, ये बताइए। ये हमारा नौ का क्यूब्स है, नौ का घन है। तो ये बताइए मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर अगला नंबर जो क्वेश्चन मार्क होगा ये क्या करेंगे, क्वेश्चन मार्क होगा वो क्या करेंगे भाई, क्वेश्चन मार्क के वैल्यू कैसे निकालेंगे? देखो यहाँ क्या आएगा, यहाँ सात के बाद में ग्यारह आया है, प्लस का चार किया गया है, समझ पाए हैं। उसी प्रकार नौ के बाद प्लस चार करेंगे, यहाँ प्लस चार किए हैं तो यहाँ भी प्लस चार करेंगे, नौ चार हो जाएगा तेरह, और तेरह का जो घन होगा वही क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आएगा। ये बताइए तेरह का घन कितना होता है भाई, तेरह का घन कितना होता है? तो हम सभी कोई बहुत बेहतरीन तरीका से जानते हैं, जो तेरह का घन होता है मेरे दोस्त वो होता है इक्कीस सौ संतानवे, ठीक है। तेरह का घन कितना होता है भाई, इक्कीस सौ संतानवे होता है। ये बात आपको समझ में आया? बिल्कुल। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको एक क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा। अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान देंगे। कह रहे दी गई आकृति में कितने त्रिभुज है। देखो हमारे पास एक आकृति दी गई है, इसमें कितना त्रिभुज है बताना है। मेरे दोस्त इस क्वेश्चन को करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा कंसेप्ट बताता हूँ। देखो ये क्या है, एक वर्ग है। अगर इसके अंदर हम लोगों को एक लाइन ऐसा खींचा हो, एक लाइन ऐसा खींचा हो, आपसे पूछ लिया जाए कि इसमें टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल है कितना, यानी इसमें टोटल कितना त्रिभुज है, तो आप क्या करेंगे, इसको नंबरिंग करना, एक दो तीन, चार, चार तक नंबरिंग करना। सबसे बड़ा नंबर क्या है, आठ। यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर क्या आया है, चार आया है। बस इसी चार का तुम कर देना डबल, चार दूनी कितना, आठ हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन में यहाँ पर जो इस वर्ग के अंदर जो त्रिभुज बना है ना, इसमें कितना त्रिभुज हो गया, आठ त्रिभुज है। मेरे दोस्त कितना भी लाइन खींच लो सेम यही लॉजिक लगेगा, ठीक है। यही लॉजिक को मैं इस आकृति में लगाता हूँ, ठीक है। यहाँ इसको नंबरिंग करेंगे, एक दो तीन चार, ठीक है, पाँच छः सात, यहाँ हो जाएगा आठ, ठीक है। अच्छा ये बताइए सबसे बड़ा नंबर क्या है, सबसे बड़ा नंबर आठ है। बस इसी का कर देंगे हम डबल, आठ का डबल कर देंगे, आठ का डबल कितना होता है भाई, सोलह। तो इस आकृति में टोटल सोलह त्रिभुज है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ठीक है दोस्त। तो उम्मीद है कि आपको एक क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा, ठीक है। बहुत सारा बच्चे के मन में डाउट चल रहा होगा कि यह जो वर्ग है इनके अंदर आपने तो त्रिभुज बता दिया कितना, आठ त्रिभुज है, लेकिन कैसे? मेरे दोस्त आपको मैं बता दूं, यहाँ सिंपल सा कितना त्रिभुज दिख रहा है, एक दो तीन चार, चार त्रिभुज तो ये छोटा छोटा वाला दिख रहा है, बिल्कुल सही, छोटा छोटा कितना चार दिख रहा है। प्लस यहाँ देखो एक ई बारह वाला दिख रहा है कि नहीं, जस्ट इसके अपोजिट एक दिख रहा है, दो यहाँ से हो गया, ठीक है। अच्छा और देखो, और नीचे वाला बेस पर एक त्रिभुज ई आई, जस्ट इनके ऊपर एक, दो यहाँ से आ गया, आठ त्रिभुज हो गया कि नहीं। यही हम लोग डायरेक्ट करते हैं क्या कि चार का डबल कर देते हैं, ठीक है। चाहे इसमें जितना भी लाइन खींच ले सब में यही आकृति वाला जो कंसेप्ट है यही लगेगा। सिमिलरली यहाँ पर हमने जब लगाया तो इसमें आठ त्रिभुज था, ठीक है भाई। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक पासा के चार अलग अलग चित्र नीचे दिए गए हैं, सतह तीन के विपरीत कौन सी संख्या है? हम लोगों को बताना है मेरे प्यारे साथियों, एक पासा के चार अलग अलग चित्र दिया गया है, सतह तीन के विपरीत कौन सी संख्या है? मेरे दोस्त जब भी दो या दो से अधिक आकृति दी जाए तो उसमें हम लोग जानते हैं कौन सा ट्रिक ढूंढना, उसमें ट्रिक ढूंढना मेरे दोस्त one common trick. One common trick क्या कहता है, जो भी चीज कॉमन है उसे ऊपर नीचा लिख लो। जैसे आकृति नंबर फर्स्ट और आकृति नंबर यहाँ पर फर्स्ट है और आकृति नंबर यहाँ पर क्या है, सेकंड है। अगर हम आकृति नंबर फर्स्ट और आकृति नंबर सेकंड को लेते हैं, यानी पासा वन और पासा दो को लेते हैं, इसमें वन कॉमन ट्रिक लगाएंगे, ठीक है। इसमें वन कॉमन ट्रिक लगाएंगे तो क्या लगेगा भाई, ध्यान से देखो, दोनों में कॉमन क्या चीज़ है, यहाँ भी दो कॉमन है, यहाँ भी दो कॉमन है, है ना। और वन कॉमन ट्रिक क्या कहता है, जो भी चीज़ कॉमन है उसको ऊपर और नीचे लिख लो, बहुत बढ़िया।
आकृति नंबर एक में कॉमन नंबर के बाद क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेंगे, कॉमन के बाद क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेंगे, ठीक है। तो दो के बाद में कितना आएगा, छः आएगा, छः के बाद में कितना आएगा, तीन आएगा। बहुत बढ़िया। अच्छा, आकृति नंबर दो में दो के बाद क्लॉकवाइज घूमेंगे तो दो के बाद कितना आएगा भाई, पाँच आएगा, पाँच के बाद में कितना आएगा, चार आएगा। ऐसा करने से मेरे दोस्त जो एक दूसरे का ऊपर नीचे आता है ना, यही एक दूसरे का विपरीत नंबर होता है, ठीक है। तीन का विपरीत चार हो गया, चार का विपरीत तीन हो गया, छह का विपरीत पाँच, पाँच का विपरीत छह। अच्छा, बहुत सारा भाई ऐसे होंगे जो पूछ रहे होंगे कि भैया दो का विपरीत क्या होगा, तो यहाँ पर दो का विपरीत क्या होगा, तो मेरे दोस्त एक से छः तक नंबर दिख रहा है लेकिन एक नहीं दिख रहा है, ठीक है। एक से लेकर छः तक इस न, पासा पे नंबर अंकित है, तो जो नंबर छिपा हुआ होता है वही दो का अपोजिट होता है, ठीक है। हम लोगों से पूछा गया था सतह तीन के विपरीत, तीन के विपरीत क्या आया है भाई, चार आया है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का ठीक आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्त। उम्मीद है कि आपको एक क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है लुप्त संख्या ज्ञात करें। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। यहाँ पर जो क्वेश्चन मार्क के स्थान है ना, इनके स्थान पर कौन सा नंबर आएगा इसी को फाइंड आउट करना है। मेरे प्यारे साथियों कैसे करेंगे ध्यान से देखेंगे आप लोग। यहाँ पर करना का जैसे ये फर्स्ट आकृति में क्या दिया है, फर्स्ट आकृति में दिया गया उसको ध्यान से देखो, यानी कि ग्यारह और बारह का यूज करके और छः और नौ का यूज करके अठहत्तर बीच में बनाना है। कैसे करेंगे मेरे दोस्त, तुम क्या करो, ग्यारह और बारह दोनों को आपस में गुना कर लो और छः और नौ को आपस में गुना करके अंतर निकाल लो, ठीक है। हमने आपको क्या बताया, ग्यारह गुना बारह, ग्यारह गुना बारह कर लो, इसमें से घटा लो तुम कितना, छः गुना नौ, इसमें से तुम घटा लो क्या, छः आ गुना नौ घटा लो, बात क्लियर है, छः आ गुना कितना नौ, समझ पाए हैं कि नहीं? बिल्कुल। ग्यारह को बारह में गुना करेंगे कितना होगा, बारह दहिया एक सौ बीस आ बारह एक सौ बत्तीस होगा और छः गुना नौ चौवन होगा, ठीक है। यानी एक सौ बत्तीस में से जब हम चौवन को घटाएंगे कितना बचेगा, बारह में से चार जाएगा आठ बचेगा, यहाँ बचा बारह में से पाँच जाएगा सात, बिल्कुल अठहत्तर आया। यहाँ पर ऑलरेडी अठहत्तर दिया गया है, दिख रहे हैं, बस यही लॉजिक लगा दो सेकेंड आकृति में, ठीक है भाई। यानी कि चौदह गुना दस कर दो आ सात गुना आठ करके घाटा लो, चौदह गुना दस, चौदह आ गुना कर दो दस में, चौदह गुना दस कर दो, ठीक है। चलो कलर को चेंज करते हैं, बहुत बढ़िया क्वेश्चन था इसीलिए इसको कलर को चेंज करते हैं तो आपको आपको दिक्कत ना हो समझने में। चौदह गुना कर लो दस, चौदह गुना दस कर लेंगे, माइनस यहाँ कर लेंगे सात आ गुना कितना आठ, समझ पा रहे हैं कि नहीं? बिल्कुल। अब हम क्या करेंगे, चौदह गुना दस हो जाएगा एक सौ चालीस माइनस आठ आ गुना सात हो जाएगा छप्पन, यानी कि दस में से दस में से छः जाएगा तो चार बचेगा, यहाँ बचा तेरह में से पाँच जाएगा तो आठ बचेगा। तो ये क्वेश्चन मार्क के स्थान पर चौरासी आएगा जो ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा सही, ठीक है मेरे दोस्त। कितना आसान क्वेश्चन था, था ना? बिल्कुल। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को एक क्वेश्चन जरूर समझ में आ गया होगा, इसीलिए मेरे दोस्त अब हम लोग नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा है कौन सा वेन आरेख निम्न शब्दों के बीच के संबंध को सही ढंग से दर्शाता है। मेरे प्यारे साथियों, यहाँ पर जानवर है, जेबरा है, जानवर, जेबरा और गोंडा है, गोंडा मतलब गेरा। मेरे प्यारे साथियों ये बताइए, जानवर और जेबरा में कोई रिलेशन है? हाँ बिल्कुल है। क्या है? जानवर और जेबरा के बीच में कौन सा रिलेशन है? सारा जो जेबरा है वो जानवर के भीतर में आएगा। जितना जेबरा घोड़ा जो होता है, जेबरा का मतलब घोड़ा, जितना जेबरा है सारा जानवर के भीतर में आता है। अच्छा ये बताइए, जेबरा और गोंडा के बीच में कोई रिलेशन नहीं, इनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है, क्योंकि गोरा अलग प्रकार के जानवर है और जेबरा अलग प्रकार के जानवर है। बहुत बढ़िया। अच्छा जानवर और गोंडा के बीच में कोई रिलेशन? हाँ बिल्कुल है, सारा गोंडा जो है जानवर होता है, ठीक है। तो इसका आरेख कैसे बनेगा भाई? देखो आरेख बनेगा, इस जेबरा का बनेगा एगो अलग, गोंडा का बनेगा अलग। जी से इसको गोंडा लिख लेते हैं, जेड से इसको जेबरा लिख लेते हैं, ठीक है। जेबरा और गोंडा दोनों अलग अलग जानवर है, ठीक है, तो दोनों अलग अलग रहेंगे, लेकिन जानवर है तो इसके लिए, इसीलिए इसको अलग से एक जानवर का बनाएंगे, यानी एनिमल। ए से एनिमल मतलब, एनिमल मतलब जानवर। तो इसका आरेख इस प्रकार से बनेगा। तो मेरे प्यारे साथियों ऐसा कौन सा ऑप्शन में दिया है? तो ऐसा ऑप्शन नंबर डी में दिया है। इस प्रश्न का राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको एक क्वेश्चन जरूर समझ में आ गया होगा। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कह रहा है डी का भाई ए है, डी सी का पुत्र है, बी सी का पिता है, ए का बी से क्या संबंध है? आपके सामने क्वेश्चन NTPC में पूछा गया है। मेरे प्यारे साथियों मैं आपको एक बता, बात, बात बता दूं, अगर पुरुष होगा, इसमें पुरुष जो होगा उसको हम लोग बन करते हैं त्रिभुज में, ठीक है। अब महिला होगा ना, महिला को हम लोग बन करते हैं सर्किल में, ठीक है। महिला को हम बन करेंगे किसमें? सर्किल में। आप पुरुष को त्रिभुज में। अच्छा, इसको हम फैमिली ट्री से बिल्कुल बनाना सीखेंगे, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ठीक है ना। इसको कैसे बनाएंगे ध्यान से आप लोग सीखिएगा। मेरे प्यारे साथियों क्वेश्चन है डी ए का भाई है, जो डी का भाई कौन है? ए है। डी का भाई कौन है? ए। ए जो है वो डी का भाई है। अच्छा ए क्या है? भाई है, इसका मतलब ए क्या है? मेल है, मेल है, इसीलिए इसको बंद करेंगे हम त्रिभुज में। बहुत बढ़िया।
आगे क्वेश्चन कहता है डी सी का पुत्र है, जो डी है ना वो सी का पुत्र है तो सी से नीचे आएगा। अब पुत्र है इसका मतलब पुरुष है, इसीलिए इसको बंद करेंगे हम त्रिभुज में, ठीक है। यानी डी क्या है, सी का पुत्र है तो सी से नीचे आएगा, इसीलिए इसको बंद करेंगे त्रिभुज में क्योंकि पुरुष है। आगे क्वेश्चन कहता है बी सी का पिता है, जो बी है ना वो सी का पिता है तो सी से ऊपर आएगा। बी क्या है, सी का पिता, तो सी से ऊपर में आएगा बी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है मेरे दोस्त, ध्यान देना। ने क्या बताया है क्वेश्चन, बी जो है सी का पिता है, ठीक है, तो बी सी से ऊपर आएगा, ऐसा बनेगा। अब पिता है इसका मतलब इसको त्रिभुज में बंद करेंगे क्योंकि पुरुष है, तो इसका फैमिली ट्री बन के इतना सा रेडी हो चुका है मेरे दोस्त। अब हम लोगों से क्या पूछा गया है, तो ए का बी से, जो ए है वो बी का कौन है यही बताना है। देखो मेरे दोस्त, अगर सी पुरुष हुआ तो बी का ए जो होगा वो जानते हैं कौन होगा, सी का बेटा है डी और डी का भाई है ए, ठीक है। तो अगर सी पुरुष है तो पुरुष है तो इसका मतलब बी का बेटा है सी, सी का बेटा है ए, पोता होगा। अगर सी महिला हुई तो ए क्या होगा, नाती होगा। बेटी का बेटा को नाती बोला जाता है, अगर ये पुरुष हुआ तो बेटा के बेटा को पोता बोला जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, पोता या नाती। मेरे दोस्त मैं आपको बता दूं, जिस भाई को फैमिली ट्री बनाना नहीं आता है तो मेरे चैनल पर जाइए, वहां पर वहां पर हमने चाहे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही लिंक डाल देंगे, ब्लड रिलेशन का लिंक डालेंगे, वहां से जाकर कंप्लीट वीडियो को वॉच कीजिए ताकि आपको ये फैमिली ट्री बनाने में दिक्कत ना हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए, बिल्कुल चलिए अगला क्वेश्चन कहता है यदि P का अर्थ प्लस, Q का अर्थ माइनस, R का अर्थ गुना और S का अर्थ भागा है तो निम्नलिखित व्यंजक का मान ज्ञात कीजिए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। क्वेश्चन है यहाँ पर, क्वेश्चन क्या है, थ्री बाई क्वेश्चन है टू बाई थ्री, क्वेश्चन जो है वो है दो बटा तीन गुना, यहाँ एस के जगह पे क्या लेना है, एस के जगह पे भागा लेना है, बहुत बढ़िया भागा लेना है एक बटा तीन, ठीक है। अच्छा एक बटा तीन हो गया। अच्छा ये बताइए उसके बाद क्या है, क्यों, क्यों के जगह पे क्या लेना है, माइनस लेना है सात, उसके बाद पी, पी के जगह पे हम लोगों को प्लस लेना है, उसके बाद सात, आर, आर के जगह पे क्या लेना है, आर का अर्थ है गुना, तो गुना लेना है पाँच। बस इसी को सॉल्व कर लेंगे मेरे दोस्त। कलर चेंज करने दीजिए हमें, कलर चेंज हो गया। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले इसको बोडमास के तरीका से सॉल्व करना, ये दोनों को आपस में सॉल्व करेंगे तो कितना होगा भाई, देखो ये जो है भागा में, ये गुना में जब पलटेगा तो कितना होगा, यहाँ पर लिखते हैं दो बटा तीन ऐसे ही ठीक है, गुना तीन बटा एक हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, माइनस कितना है सेवन है, प्लस इसको गुना एक साथ कर सकते हैं, सात पच्चे पैंतीस। अब देखो कलर को चेंज करते हैं, यहाँ देखेंगे तीन से तीन आपस में कट जाएगा, इधर क्या बचेगा दो माइनस यहाँ दो, भैया ध्यान देंगे यहाँ पर क्या है दो माइनस सात प्लस पैंतीस। अब इनको हम सॉल्व करेंगे तो कितना बनेगा दो माइनस का सात और प्लस का कितना पैंतीस, समझ पा रहे हैं? यानी पैंतीस में दो जुटेगा तो कितना हो जाएगा भाई, सैंतीस हो जाएगा। सैंतीस में से सात घटेगा कितना हो जाएगा, यानी पैंतीस आदू कितना सैंतीस, सैंतीस में से सात घटेगा कितना बनेगा, पैंतीस दो सैंतीस में से सात घटेगा तो तीस बचेगा। कौन सा ऑप्शन में दिया है भाई, तीस, ऑप्शन नंबर ए में दिया है। इस क्वेश्चन का right answer option number A होगा सही। ठीक है दोस्त, उम्मीद है आप इस क्वेश्चन को भी जरूर समझ लिए होंगे। आपके सामने है इक्कीस, किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया। देखो रेलवे का NTPC का क्वेश्चन है, हम अपने मन से थोड़ भी ला रहे हैं मेरे दोस्त, बिल्कुल पूछा हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, वो भी दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है दोस्त। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में अगली संख्या ढूंढे। यानी कहने का मतलब जो क्वेश्चन मार्क है ना, इनके स्थान पर कौन सा नंबर आएगा यही बताना है। आपके सामने है एक group d का पूछा हुआ क्वेश्चन है दो हज़ार बाईस में। ठीक है भाई, चलो देखते हैं। सबसे पहले बारह से साठ कैसे बना सकते हैं। यहाँ जो बारह है ना, बारह से साठ कैसे हम लोग बना सकते हैं। बारह से साठ बनाना बेहद आसान है। कैसे, अगर बारह को पाँच से गुना कर दे तो साठ बन जाता है। अच्छा, साठ से पैंसठ कैसे बनेगा भाई, साठ से पैंसठ कैसे बनेगा, अगर साठ में प्लस का हम पाँच करेंगे तो पैंसठ बन जाएगा। बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा ये बताइए पैंसठ से एक, पैंसठ से तीन सौ पच्चीस कैसे बनेगा, अगर इनको हम गुना पाँच करें तो बन जाएगा। बिल्कुल सही कहा आपने। अच्छा, तीन सौ पच्चीस से तीन सौ तीस बना है, इसका मतलब प्लस का पाँच हुआ है। ये बताइए आपको लॉजिक समझ में आया कि नहीं? बिल्कुल बिल्कुल समझ में आया है। लॉजिक क्या दिख रहा है यहाँ पर जानते हैं भाई? लॉजिक यहाँ पर बड़ा ही सिंपल है। क्या है कि पहले गुना पाँच, फिर प्लस पाँच, फिर गुना पाँच, फिर प्लस पाँच, तो अगली बार गुना पाँच होगा। समझ रहे हैं? नहीं, कहने का मतलब एक बार पाँच को गुना किया जा रहा है और एक बार प्लस पाँच ऐड किया जा रहा है। ठीक है, तो गुना फिर प्लस, गुना फिर प्लस, तो अगली बार क्या आएगा, गुना आएगा पाँच। ठीक है, यानी तीन सौ तीस को पाँच से गुना करेंगे तो कितना बनेगा भाई, जीरो से पाँच में गुना करेंगे तो जीरो होगा। पाँच तिया पंद्रह के पाँच हासिल कितना, एक पाँच तिया पंद्रह और एक सोलह, सोलह सौ पचास इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा जो ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। ठीक है दोस्त, तो उम्मीद है कि आपको एक क्वेश्चन जरूर समझ में आ गया होगा। बहुत आसान क्वेश्चन था, था ना। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ा जाए। बिल्कुल, चलिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान देकर है, कौन सा शब्द नीचे दिए गए संबंध को सही तरीका से पूर्ण करेगा। यानी कौन सा शब्द नीचे दिए गए संबंध को सही तरीका से पूर्ण करेगा। देखो यहाँ पर क्या है, अनाज का जो रिलेशन है वो ढेर से है। अनाज का रिलेशन किससे है, ढेर से है। उसी प्रकार कागज का रिलेशन क्वेश्चन मार्क से है। हमें क्वेश्चन मार्क का वैल्यू फाइंड आउट करना है। मेरे दोस्त मैं आपको बताता हूँ एक बात, बहुत सारा जब अनाज हो जाता है, अनाज के बहुत सारा जो अनाज ढेर खान हो जाता है उसके क्या बोला जाता है, ढेर बोला जाता है।
यानी बहुत सारा अनाज के नहीं बोला जाता है देहात में ढेरी हो गया, यानी बहुत सारा अनाज को इकट्ठा करने के जो इकट्ठा होता है ना, जो ढेरी बनता है उसी को ढेर कहा जाता है। उसी प्रकार जब बहुत सारा कागज को इकट्ठा किया जाएगा तो क्या बोला जाएगा भाई? बंडल बोला जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का ठीक आंसर होगा। ठीक है, बहुत सारा कागज को इकट्ठा करने से बंडल का निर्माण होता है। ठीक है भाई, आगे बढ़ा जाए। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि P E A L R P E A R L को Q F B S M लिखा जाता है तो एस यू आई टी को कैसे लिखा जाएगा? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्त, ध्यान से सुनिएगा। ये हमारा कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। क्या है? आर है, उसके बाद में ई है, आर के बाद में क्या है? ई, उसके बाद में ए है, उसके बाद में आर है, उसके बाद में एल है। और यहाँ पर इसको क्या लिखा है? इसको लिखा है उसने क्यों, क्या लिखा है? ध्यान से देखिए क्या लिखा है भाई, क्यों लिखा है। चलो फिर से लिखते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है? क्यों लिखा है। यहाँ पर लिखा है एफ क्यू एफ, उसके बाद में क्या लिखा है भाई? बी लिखा है, उसके बाद में क्या लिखा है? एस लिखा है, उसके बाद में क्या लिखा है? एम लिखा है। हम लोगों से पूछा क्या गया है? एस यू आई और टी, इनका कोड क्या होगा? मेरे दोस्त ध्यान से सुनेंगे, यहाँ पर लॉजिक आपको नजर आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है, बहुत आसान क्वेश्चन है। आर से क्यों बना है? आर का स्थान अठारह, क्यू का सत्रह माइनस वन, समझ पा रहे हैं? ई से एफ बना है, ई से एफ बना है भाई, ई से नहीं नहीं मेरे दोस्त यहाँ पर आर नहीं है, वो पी है, पी है, ध्यान से देखो, हमने मिस कर गया, हमने मिस कर गया था भाई। ये क्या है? ये आर नहीं है भाई, ये पी है, ई आर नहीं है, पी है, पी है, वही तो कह रहे हैं पी है। चलो यानी यहाँ पर क्या है? पी है, तो पी से क्यों बना है? प्लस वन, बहुत बढ़िया। पी से यहाँ पर क्या है? पी है, है ना। अब हम देखेंगे पी से क्यों बना है भाई, पी से क्यों बना है? प्लस वन हुआ है, बहुत बढ़िया, प्लस वन हुआ है। ई से एफ बना है, यहाँ भी प्लस का वन हुआ है, समझ पा रहा है कि नहीं? बिल्कुल समझ में आ रहा है। यहाँ देखेंगे ए से बी बना है, यहाँ भी प्लस का वन हुआ है, बहुत बढ़िया। आर से एस बना है, यहाँ भी प्लस का वन हुआ है, समझ रहे हैं। आर से एम बना है, यहाँ भी प्लस वन है, यानी सारा लेटर में प्लस वन कर दिया गया। तो उसी प्रकार यहाँ भी हम कर देंगे, समझ पा रहे हैं। उसी प्रकार यहाँ भी हम कर देंगे। यहाँ कैसे करेंगे भाई, ध्यान देंगे। एस में प्लस एक करेंगे यानी प्लस वन, एस का स्थान उन्नीस होता है, प्लस वन जोड़ेंगे बीस हो जाएगा, बीसवा लेटर टी होता है। अच्छा, यू का स्थान इक्कीस, इक्कीस में एक जोड़ेंगे बाईस, बाईसवें स्थान पर लेटर भी होता है, ठीक है। आई का स्थान होता है नौ, नौ में एक हम ऐड करेंगे कितना बनेगा दस, दसवें लेटर जे होता है। टी का स्थान बीस, बीस में एक जोड़ेंगे इक्कीस, इक्कीसवें स्थान पर लेटर यू होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का आंसर क्या आया भाई?
इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? T V J U. Option number A इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए देख रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्त, चलिए तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग सारे प्रश्न को बहुत ही बढ़िया तरीका से समझ गए होंगे। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।